राधे राधे मेरे प्यारे भाईयों बेहनों माताओं आबंधों संसकार की बाते चैनल में आपका स्वागत है बंधों आज मैं आपके लिकराई हूँ चैत्रमास में क्रिशन पक्ष की नोमी तिधी को सुनी जाने वाली दशा माता की कथा बंधों चैत्रमास के क्रिशन पक्ष की प्रति पदा तिधी से लेकर दश्मी तिधी तक रोजाना दशा माता के वरत किये जाते हैं और दशा माता वरत कथा सुनी जाती है बंधों यदि आप दशा माता के वरतों को नहीं कर पाते तो दशा माता की इस कथा को भी सुन लेते हैं तो आप पर कभी भी जिन्दगी में बुरी दशा नहीं आएगी आप पर दशा माता प्रसंद रहेंगी बंधों यदि आप ने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वली सभी वीडियो की जानकारे सबसे पहले हो सके बंधों वीडियो को पूरिय सुनें सुनने के बाद कमेंट बोक्स में जे दशा माता जरूर लिखें बोलो दशा माता की जए हो एक गाउ में एक बढ़िया प्राहमनी रहती थी वह बहुत गरीब थी उसके एक बेटा था एक दिन वह अपने बेटे से बोली बेटा कुछ ऐसा काम करो जिस से चार पैसे की आमधनी हो हम दोनों का जीवन निर्वाह हो अब मेरे तो बढ़ापे के कारण हाथ पैरों ने जवाब दे दिया है तब उसका लड़का गाउवालों के जानवर चराने लगा एक दिन लड़का पश्यों को पानी पिलाने नदी पर ले गया वहाँ पर महिलाएं शुनान करके दशा माता का डोरा ले रही थी उनके पास एक डोरा बच गया उनमेंसे एक इस्त्री ने कहा, इस लड़के से पूछो कि वह किसका है, तब एक इस्त्री लड़के के पास जाकर पूछने लगी, तुम्हारे घर में कौन कौन है, लड़के ने बताया कि केवल मेरी बुधी मा है, इस्तियों ने लड़के को एक डोरा देते हुए कहा तुम इस डोरे को ले जाकर अपनी माता को दे देना और कहना कि इसका पूजन और प्रस करें हम तुम्हें सीधा और पूजा की समक्री भी देते हैं इसे भी अपनी माता को दे देना लड़के ने उनसे डोरा ले लिया फिर सब इस्तियों ने उसे सीधा भी दिया लड़का उस सामान को लेकर घर आया उसने दरवाजे से ही मा को पुकार कर कहा गठरी को उतार लो मैं बोश से दबा जा रहा हूं उसकी मा बहुत प्रसन हुई मा ने बेटे से पूछा यह सब कहां से ले आये हो लड़के ने मा को सब समाचार सुना कर दशा माता का डोरा दे दिया बुडिया ने डोरे को लेकर माते से लगाया और उसी दिन से ब्रत करने लगी नो दिन तक कथा कहानी कहती रही दस्वें दिन उसने डोरे की पूजन की तैयारी शुरू की वहें देरी के बाहर गोबर से लीप रही थी कि उसी समय एक बहुत ही गरीब बुढिया आकर बोली क्या कर रही हो बेहन उसने जवाब दिया की आज मेरे घर पर दशा माता का पूजन है इसलिए लीप रही हूँ उस बुढिया रुपी दशा माता ने कहा मुझे बहुत प्यास लगी है थोड़ा सा पानी पिला दे इस पर लड़के की माता बोली मैं तो इस मिटी के बरतन से पानी पीती हूँ मेरे यह लोटा लुटिया कुछ नहीं है तुमको पानी किस में भर कर दूँ एक कटोरी ही है मेरे घर में पता नहीं मैं कहां पड़ी होगी जरा तुम ठहरो मैं कटोरी ले आओ तब तुमको पा बुढिया हाँ धो कर अंदर कटोरी लेने गई इसी बीच दशा माता जिन्होंने बुढिया का रूप धारन कर रखा था उसके मटके रखने की जगे पर एक सोने का घड़ा रखकर अंतर ध्यान हो गई बुढिया कटोरी लेकर मटके के पास गई वहां सोने का घड़ा खोजने निकली तब तक उसका लड़का भी घर आ गया उसने मा से पूछा तुम किसे खोज रही हो उसने बताया अभी शिन आवस्था वाली बुढिया आई थी और वहां सोने का घड़ा रखकर ना जाने कहा चली गई लड़के ने बताया वह ही तो दशा माता थी उन्हों तुम नदी पर नहाने जाओ तो तुम्हें नदी घाट पर जो चीज मिले उसको दशा माता का दिया हुआ प्रशास समझ कर ले आना किसी से यह पूछ ताच मत करना कि यह चीज किस की है यह कहां से आई है बुढिया नदी में नहा कर बाहर निकली तो उसे सूने का घड़ा भरा दिखाई दिया और उसके पास ही अच्छे वस्तर रखे थे बुढिया ने कपड़ों को पहन लिया और घड़े को हाथ में लेकर चलने की तयारी शुरू की चार कहार एक डोली लेकर उसके पास आए कहारों ने उसे डोली में बैठने को कहा बुढिया जब घर पहुच किया और हाद जोड़कर वर्दान मांगा कि जिस प्रकार तुमने मुझे सम्मद्धी दिया है उसी प्रकार मेरे घर में एक सुशील बहु और आ जाए तभी यह सब शोभा देगा कुछ दिनों बाद लड़के का विवाह हो गया और बहुत ही सुन्दर सुशील बहु के घर आ गई बुढ़िया ने दोबारा दशा माता से वर मांगा कि जैसे मेरे बहु बेटे सुशील और सज्जन है उसी प्रकार के मैं पुत्र पाऊं कुछ दिनों बाद बुढ़िया के यहां एक पुत्र रूपी रतन पैदा हुआ एक दिन बुढ़िया ने अपनी बहु को पांस बिठा कर समझाया कि मेरी यह सब समती दशा माता की प्रदान की हुई है उन्हें की कृपा से तुम इस घर में आयो मेरे नहीं रहने के बाद यदि कोई मैले कुचले कपड़े धारन की बुढ़िया तुमारे घर पर आये तो उसे आंचल के डोरे से पोच डालना घ उसको तुम भी अवश्य लेना और शद्धा पुर्वत उसका पूजन करना जब भी तुमारे उपर संकट के बादल घिर जाए तो सुहागिनों को न्योता देना दशा माता की कृपा से तुमारे सब इच्छाएं पूरी होंगी कुछ दिनों के बाद बुढ़िया का स्वर भिखारिन का वेश्धारन कर उसके घर आई उसे देखते ही बहु खड़ी हो गई उसके पाउच हुए और बालक को उसकी गोद में डाल दिया उसकी शर्धा भक्ति से दशा माता बहुत प्रसन हुई उन्होंने आशिरवात दिया तेरी धर्म बुद्धी है भगवान तेरा सदैव कल्यान करेंगे भंडार भरपूर रहेगा तूजो इच्छा करेगी वह तुझे अवश्य प्राप्त होगी दशा माता ने जैसी क्रिपां बुढ़िया ब्रामनी पर की वैसी ही क्रिपां सब पर करें बोलो दशा माता की जय हो राधे राधे जय श्री कृष्णा बं बन्यवाद बोलो दशा माता की जय हो